हेलो स्टूडेंट्स, मोस्ट welcome आपके अपने प्लेटफॉर्म VNR Classes में। मैं प्रहलाद फिर से हाजिर हूं लेके आपके लिए आज 2020 का न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी। आखिरकार ये जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 है ये क्यों रिलीज करना पड़ा, क्या जरूरत है और इसके बारे में हमारे हायर एजुकेशन सिस्टम में क्या बदलाव आने वाले हैं, हम सबको देखेंगे आज के इस पूरे वीडियो में। तो आपको एक चीज बताऊं कि जैसे आपने सुना होगा और देखा भी होगा और पढ़े भी होंगे कि हमारे पास हमारे जो नाइन से लेकर नाइन, टेंथ, इलेवेंथ, ट्वेल्थ में एनसीईआरटी, चाहे आप कोई भी बोर्ड पढ़ोगे, चाहे आप गुजरात से हो, चाहे हरियाणा से हो, चाहे बिहार से पढ़ते हो, चाहे यूपी बोर्ड से हो, एनीवन किसी बोर्ड के बच्चों के लिए एक बुक रिफर कराया गया, उस बुक का नाम था एनसीईआरटी। हम लोगों ने एनसीईआरटी पढ़ी। अब वैसे ही इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया कि जितने भी इंडिया की यूनिवर्सिटी हैं सभी यूनिवर्सिटी के लिए यूजीसी ने स्पेशली एक सिलेबस रिक्वायर्ड किया गया कि अलग-अलग यूनिवर्सिटी में अलग-अलग सिलेबस नहीं पढ़ाए जाएंगे, एक ही सिलेबस लगाया जाएगा जो हमको यूजी और पीजी के लिए पूरे इंडिया में एक ही होगा। तो यूजी और पीजी के पहले क्या होते थे, कुछ यूनिवर्सिटी सेमेस्टर पेपर कराती थी, कुछ यूनिवर्सिटी एनुअल पेपर कराती थी, तो बड़ा लोचा हो जाता था और हम जैसे टीचर्स को पढ़ाने में भी लोचा होता था। कुछ बच्चे हमसे एनुअल सेमेस्टर मतलब एनुअल के नोट्स मांगते थे, कुछ बच्चे हमसे सेमेस्टर के नोट्स मांगते थे। अब क्या होगा कि सारे, अ, यूनिवर्सिटी को मिलाकर स्पेशली जो सिलेबस रिक्वायर्ड किया गया है उस सिलेबस के बेसिस पे सारे यूनिवर्सिटी को अब हम लोग सेमेस्टर में डिजाइन कर देंगे और हर सेमेस्टर का अलग-अलग एक क्रेज होगा। पहले क्या था कि छह सेमेस्टर पढ़ो, छह सेमेस्टर पढ़ने के बाद एक रिजल्ट मिलता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा कि जो हमारी बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री होगी वो अलग-अलग सर्टिफिकेटेड, अलग-अलग डिप्लोमा, अलग-अलग डिग्री, डिग्री में डिवाइडेड हो जाएगी। तो आज हम लोग आपके साथ डिस्कस करेंगे स्पेशली Zoology के पूरे कंप्लीट बदलाव को, कि आखिरकार देखेंगे कि Zoology में क्या-क्या बदलाव हुए हैं, क्या इंपॉर्टेंट हैं और हमारे लिए कौन-कौन सी बुक है। और आपको बता दूं, आप ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा ताकि आपको समझ आ सके। देखो, हर वीडियो को छोड़ के जाने का कोई मतलब नहीं होता। क्यों? क्योंकि आपको वो पॉइंट्स देखने और एक्सप्लेन करने का जो मौका किसी टीचर से मिलता है, आपको पीडीएफ भी मैं दे दूंगा, आप पीडीएफ वहां से नीचे डिस्क्रिप्शन से पीडीएफ डाउनलोड कर लेना। अब वहां से क्या है स्टूडेंट्स कि स्पेशली हम लोग यहां पे डील करेंगे। और ये आपको बताऊं कि अभी इंडिया में कोई ऐसी बुक नहीं रिलीज हुई है, सिलेबस भाई साहब ला दिए ठीक, लेकिन कोई भी बुक रिक्वायर्ड नहीं है, सारे के सारे विदेशी राइटरों की बुक है। हम देखेंगे इसमें कुछ विदेशी राइटर भी होंगे, सारे के सारे इंडियन गवर्नमेंट के या फिर इंडिया के लगभग सात से आठ राइटर्स हैं जो इन सिलेबस में मैच करते हैं। मैंने अभी आपके लिए बताऊं कि मैं जब इस पूरे, अ, सिलेबस को देखा तो मेरे पास पिछले जितने भी मेरे नोट्स थे मैं उस नोट्स को बुक में डालने की कोशिश कर रहा हूं। जैसे मैंने क्लास नाइन्थ और टेंथ के लिए डाला था, मेरी नाइन्थ और टेंथ, मेरे पास नाइन्थ की बुक अभी तो मेरे पास नहीं है, लेकिन मेरे पास अभी टेंथ की बुक है। आप ये देख पा रहे होंगे कि ये जो टेंथ की बुक है ये टेंथ की बुक स्पेशली डिजाइन किया गया है हमारे हायर एजुकेशन के बेसिस पे, मतलब ये एनटीए और बाकी क्लासेस के लिए कंप्लीट करता है। ये मेरी बुक है। अभी मैं स्पेशली आपके सपोर्ट से, जितने भी बच्चे वीडियो देख रहे होंगे उन बच्चों के सपोर्ट से हम आपके लिए पर सेमेस्टर, जैसे जैसे सेमेस्टर बीतता जाएगा वैसे वैसे आपके लिए हम Zoology बॉटनी की बुक को रिलीज करते जाएंगे। ठीक, तो आपका हेल्प होगा, आप कमेंट जरूर करना। चलते हैं, आप पढ़ लेते हैं। यहाँ पे देखो, बात करें हमारे पास क्या मिलेगा, हमारे पास यहाँ पे कुछ पॉइंट्स मिले और उस पॉइंट्स को कैसे डील करेंगे हम उनके बारे में थोड़ा सा देखेंगे। ठीक, अब यहाँ पे बात करें कि जो हमारे पास क्या था, यहाँ पे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 बताया गया था। क्या नेशनल एजुकेशन पॉलिसी जो 2020 बताया गया था, इस 2020 के पॉलिसी में हमको क्या दिखाया गया, बताया गया जो हमारा स्पेशल जो Syllabus है, यूपी स्टेट यूनिवर्सिटी की पहले बात करेंगे। क्या करेंगे, यूपी स्टेट यूनिवर्सिटी की बात करेंगे और जितने भी उनसे कॉलेजेस जुड़े हैं उनकी बात करेंगे। यहाँ पे हमारे पास क्या है, फर्स्ट फर्स्ट ईयर से लेकर जो थ्री ईयर डिग्री होता था, यानी एक साल, दो साल और तीन साल, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर, इनको मिला के हायर एजुकेशन जो हमारा यूजी है वो 21-22 के लिए एक Syllabus रिकमेंड करता है। उस Syllabus को हम यहाँ पे छोटे-छोटे फॉर्म में डील कर रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं जो प्रोग्राम होगा वो हमारा बैचलर ऑफ साइंस होगा, आप जानते हैं। यहाँ पे दो टाइप्स होगा, एक हमारे पास बैचलर ऑफ साइंस को हम लोग टू टाइप में डिवाइड कर दिया है गवर्नमेंट ने। एक हुआ है बैचलर ऑफ साइंस का मेजर पार्ट, एक हुआ है माइनर पार्ट। क्या है मेजर और क्या है माइनर अभी डील करेंगे। तो आओ पहले बात करते हैं Zoology मेजर की। Zoology मेजर में हमारे पास सेमेस्टर फर्स्ट दिखाई दे रहा है। क्या दिखाई दे रहा है, सेमेस्टर फर्स्ट दिखाई दे रहा है। तो ये फर्स्ट ईयर है, क्या है, फर्स्ट ईयर है। फर्स्ट ईयर का सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू जो हमारे पास है, क्या है, फर्स्ट ईयर का सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू जो है वो रिकमेंडेड होगा। और ये स्पेशली यहाँ पे सर्टिफिकेटेड कोर्स होगा। क्या होगा, इस ईयर को हम लोग सर्टिफिकेटेड, यदि आप एक साल करके छोड़ देते हो तो इसको सर्टिफिकेट घोषित कर दिया जाएगा। उस सर्टिफिकेट का नाम क्या होगा, यहाँ पे medical diagnostic and public health, मतलब पब्लिक हेल्थ के सेक्टर में, मेडिकल के सेक्टर में आपको एक सर्टिफिकेट रिलीज कर दिया जाएगा कि आप लोगों ने एक साल की पढ़ाई कर ली है। अब बात करते हैं यहाँ पे हमारे पास कुछ कोर्सेज कोड आ जाते हैं। आखिरकार इन कोड की बात करेंगे, हमारे बुक में भी ये डाला गया है। अभी हम तीन दिनों से बुक लिख रहे हैं, आठ से दस दिनों में बुक कंप्लीट हो जाएगा, बस पिक्चराइजेशन बाकी रह जाएगा, ब्यूटिफिकेशन बाकी रह जाएगा। आपका हेल्प होगा तो अब हम बुक पब्लिश कराएंगे डिमांड के ऊपर। यदि हमारे पास 2000 बच्चे हो जाते हैं इस नए कोर्स के लिए तो हम लोग बुक को पब्लिश करा देंगे और आपके सेम डिलीवरी, मतलब आपके होम डिलीवरी करा दिया जाएगा आपके पास। बस केवल आपसे पेपर कास्ट का पैसा लिया जाएगा, हम आपके लिए रॉयल्टी यानी VNR Classes कोई भी रॉयल्टी वसूल नहीं करेगी। ठीक, अब बात करते हैं पढ़ना क्या है। पढ़ना यहाँ पे साइटोलॉजी पढ़ना है और यहाँ पे हमको जेनेटिक्स पढ़ना है और यहाँ पे जो इन्फेन-, जो इन्फेक्शन वाले डिजीज होते हैं उनको पढ़ना है। तो भैया ये तीन आपके तीन टॉपिक होंगे, फर्स्ट पार्ट, सेकेंड पार्ट और थर्ड पार्ट, इनको मिला के एक बुक हमारा बन रहा है, ठीक। अब बात करेंगे दूसरा जो पार्ट है जिसको हम लोग बोलते हैं यहाँ पे क्या, बायोटेक्नोलॉजी, स्पेशली क्या बोलेंगे, बायोटेक्नोलॉजी और जो फिजियोलॉजी है वो रिलीज होती है स्पेशली, और इसको पेज नंबर फोर पे हम लोग डिटेल करेंगे। अब बात करें ईयर सेकेंड में चलते हैं, सेमेस्टर थर्ड और फोर्थ हो जाएगा। इसमें डिप्लोमा डिग्री, ये सर्टिफिकेट डिग्री थी, और इसमें आप यदि सेकेंड ईयर करके, फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर करके छोड़ देते हो तो आपको डिप्लोमा डिग्री मिल जाएगी। किसमें डिप्लोमा मिलेगा? डिप्लोमा मिलेगा मालिकुलर, ठीक, molecular diagnostic and genetic counselling की स्पेशली एक डिप्लोमा डिग्री आपको थमा दी जाएगी, आप दो साल करके छोड़ देते हो तो। आगे बात करते हैं, यहाँ पे मॉलिक्यूलर बायोलॉजी हमको पढ़ना है और बा, जो बायो के इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं हमको उनको देखना है एंड बायोटेक्निक की बात करनी है। क्या? बायोटेक्निक की बात करनी है। इनके लिए हमारा भी बुक रिलीज होगा, लेकिन नेक्स्ट ईयर जब हम लोग इस पूरे कोर्स को पब्लिश करा देंगे, पूरा पढ़ा देंगे आपको, तो जैसे जैसे ईयर बीतता जाएगा वैसे वैसे आपके लिए बुक आती रहेगी। ओके, अब बात करते हैं यहाँ पे हमको दूसरा जो पेपर होगा, मतलब दूसरा हमारा पास पेपर है, दूसरे पेपर में हमको जीन टेक्नोलॉजी पढ़ना है एंड यहाँ पे इम्यूनोलॉजी पढ़ना है, और हमारे पास स्पेशली जो कंप्यूटेशनल बायोलॉजी होता है हम लोग उसको डिटेल करेंगे। अभी हम लोग सिलेबस डिटेल करते हैं आगे। अब हमारे पास थर्ड ईयर आता है, क्या आता है? थर्ड ईयर। थर्ड ईयर में सेमेस्टर फाइव और सिक्स होगा। इसमें आपको ये जब आप दो ईयर कंप्लीट कर लेंगे, पास हो जाएंगे, ये दोनों डिग्री आपको दी जाएगी। और ये दोनों करने के बाद यदि आप थर्ड ईयर भी कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री कंप्लीट करा दी जाएगी। क्या करा दी जाएगी? बैचलर ऑफ साइंस की कंप्लीट डिग्री आपको दे दी जाएगी। अब इसमें क्या क्या पढ़ना होगा, इसमें देखो, इसमें आपको पढ़ना होगा यहाँ पे, और पहला चीज डाइवर्सिटी ऑफ नॉन कॉर्डेटा, जो आप फर्स्ट ईयर में पढ़ते थे वो आप थर्ड ईयर में पढ़ना होगा, डाइवर्सिटी ऑफ नॉन कॉर्डेटा। यहाँ पे पैरासिटोलॉजी पढ़ना है, जो आप थर्ड ईयर में पढ़ते थे वो थर्ड ईयर में ही है। जो अप्लाइड Zoology था, अप्लाइड एंड इकोनॉमिक Zoology, मतलब थर्ड ईयर वाला जो पेपर नंबर फर्स्ट था वो बना रहेगा, लेकिन नॉन कॉर्डेटा इसमें एंट्री कर जाएगा। क्या? नॉन कॉर्डेटा एंट्री कर जाएगा पेपर नंबर फर्स्ट में, ठीक। अब आगे बात करते हैं, यहाँ पे जो पेपर नंबर टू होगा उसमें डाइवर्सिटी ऑफ कॉर्डेटा पढ़ना होगा और एनाटॉमी पढ़ना होगा, मतलब दो पार्ट को मिलाकर एक पार्ट बना दिया गया है। मतलब सोचो कि छह महीने में बाकी बहुत बड़ा सिलेबस हमको कहीं ना कहीं कंप्लीट करना पड़ेगा। और मैंने पहले बताया कि आपके इस सिलेबस के अकॉर्डिंग कोई भी बुक नहीं बनाई गई है। हमारी पूरी टीम चार लोग मिलके स्पेशली इस समय कोर्सेज को डिजाइन कर रहे हैं ताकि आपके लिए बेस्ट मटेरियल हम लोग प्रोवाइड कर सके, क्योंकि हमने प्रण लिया है हायर एजुकेशन सिस्टम को सपोर्ट करने का। आपके साथ हम सपोर्ट करते रहेंगे, केवल आपको काम करना है हमारे सहयोग को बढ़ाने के लिए, हमारी जो क्षमताएं हैं उनको इंक्रीज कराने के लिए, ताकि हम आपके साथ जुड़कर अच्छे तरीके से काम कर सके, ठीक। अब आगे बात करते हैं, यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास आगे देखो स्टूडेंट्स, आगे ऊपर बात करें तो अब हमको क्या मिलेगा, चलो कहाँ गए भाई साहब, चलिए आइए, यहाँ पे हमको मिल जाएगा। अब हमको, अ, यहाँ पे देखो हमारा पेपर थर्ड आएगा, क्या आएगा, paper number third. Paper number third हमारे पास क्या मिल जाएगा, यहाँ पे इवोल्यूशंस के बारे में बात करना होगा और डेवलपमेंटल बायोलॉजी। ये हम लोग कहाँ पढ़ते थे, वो हम लोग पढ़ते थे सेकेंड ईयर में। किसमें पढ़ते थे, सेकेंड ईयर में। तो सेकेंड ईयर में हम लोग इस टॉपिक को कहीं ना कहीं देख रहे होते थे। क्या सेकेंड ईयर में हम इस टॉपिक को देख रहे होते थे, लेकिन अब हमको कहाँ देखना पड़ेगा, अब हमको देखना पड़ेगा स्पेशली थर्ड ईयर में। और paper number four ecology, ethology, environmental science and welfare, ये भी हमको थर्ड ईयर में आपको पढ़ना पड़ेगा। मतलब थर्ड ईयर में आपको चार पेपर देखने के लिए मिल जाएगा। अभी ऊपर दो दो पेपर, लेकिन थर्ड ईयर में चार पेपर। आपको बताऊं कि काफी मुश्किल होने वाला है आगे की सिलेबस, क्योंकि आप सही तरीके से अपने आप को तैयार कर लीजिए यदि आप, यदि आप B.Sc करना चाह रहे हो तो। अकॉर्डिंग देखो यहां पे हमने बता दिया आपको, ये चारों पेपर आपको इस थर्ड ईयर में देखने के लिए मिल जाएगा। अब बात करते हैं कि मेजर, हमने Zoology मेजर को देख लिया, अब बात करते हैं Zoology माइनर या इसको बोलते हैं इलेक्ट्रो। यहां पे हम बात करेंगे, अ, माइनर में क्या होगा, स्पेशली हमारा जो फर्स्ट ईयर और थर्ड ईयर होगा, क्या होगा, फर्स्ट ईयर और थर्ड ईयर होगा। फर्स्ट ईयर और थर्ड ईयर में हम लोग को एनवायरमेंट पढ़ना है और पब्लिक हेल्थ के चैलेंजेस पढ़ने हैं। तो थर्ड ईयर मतलब स्पेशली देखो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर में देखने के लिए मिल जाएगा। मतलब फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर और थर्ड सेमेस्टर, तीन सेमेस्टर में एनवायरमेंट एंड पब्लिक चैलेंजेस को, पब्लिक हेल्थ चैलेंजेस को हमको पढ़ना होगा। पेज नंबर 28 पे इसको डील करना, आप इसको देख लीजिएगा। एंड बात करते हैं यहाँ पे हमारे पास first year and second year के जो सेमेस्टर्स होंगे उसमें स्किल माइनर हमको पढ़ना होगा। मतलब हमको स्किल डेवलप करना होगा अपने अंदर। वो स्किल कैसे डेवलप करना है, बेसिक हमारे पास जो, अ, क्लिनिकल, अ, टेक्निक्स होते हैं, क्या हमारे पास क्लिनिकल टेक्निक्स होते हैं, पार्ट वन पार्ट टू को हमको देखना होगा। पेज नंबर जो 30 पे आपको दिख जाएगा। मतलब देखो कि, अ, यहाँ पे जो सेमेस्टर थर्ड है, मतलब सेमेस्टर, अ, फाइव एंड सिक्स है, इसमें चार चार पेपर हैं और ऊपर के जो पेपर आपको दिखाई दिए थे, जैसे मैंने बताया अभी आपको कि अभी देखो, जैसे मैंने बताया कि यहां पे आपको देखो, यहां पे आपको दो दो पेपर ही पढ़ना है। क्या यहां पे आपको दो पेपर पढ़ना है, यहां पे दो पेपर, दो पेपर, यहां पे, यहां पे चार पेपर पढ़ना है। इसके लिए इसमें कोई भी माइनर नहीं है। थर्ड ईयर में आपको माइनर नहीं पढ़ना है, केवल, अ, सेकेंड ईयर में और फर्स्ट ईयर में माइनर पढ़ना है। ठीक, आगे बात करें, आगे देखो हमारे पास सिलेबस आ जाता है। ठीक, ये देखो सिलेबस कुछ आपको दिखाई दे रहा है। मैंने बताया कि सर्टिफिकेट कौन से होंगे और क्या हमारे पास टॉपिक होगा। ठीक, तो देखो जेनेटिक्स के बारे में बात किया, सेल बायोलॉजी, यहां पे हमारे पास जो फर्स्ट ईयर का कोर्स है, क्या है, जो फर्स्ट, फर्स्ट ईयर का कोर्स है सेमेस्टर फर्स्ट और सेकेंड, वहां पे क्या-क्या देखना होगा, थोड़ी सी इसके बारे में बातचीत तो कर ही लिया जाए।
ठीक, अब देखो एक चीज बताऊं स्टूडेंट्स, हमारा जो सर्टिफिकेट कोर्सेस है जो फर्स्ट ईयर में देखने मिलेगा, मतलब फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर, ठीक, दो सेमेस्टर होंगे फर्स्ट ईयर के, ठीक, फर्स्ट सेमेस्टर में हमको एक कोड पढ़ना है, दो कोड, यानी दो बुक आपको रिलीज, दो बुक पढ़ना होगा, दो पेपर पढ़ना होगा। पेपर फर्स्ट हमारे पास क्या आएगा, साइटोलॉजी, जेनेटिक्स और यहाँ पे इन्फेक्शन जो डिजीज, डिजीज होते हैं उनके बारे में, और दूसरा सेल बायोलॉजी और हमारे पास क्या साइटोजेनेटिक्स का लैब देखना होगा, मतलब लैब के बारे में पढ़ना होगा। ये सेकेंड बुक हमारी रिलीज होगी और इसमें एडवांस वीडियो और मटेरियल आपको दिया जाएगा, ठीक। और इसमें जो क्रेडिट है इसका फोर क्रेडिट है, इसका टू क्रेडिट है, यानी साठ घंटे इसमें, साठ घंटे इसमें, यानी कोर्स काफी बड़ा है, एक सौ बीस घंटे होते हैं, यानी एक सौ बीस घंटे का मतलब, मतलब कहने का कि आपको टीचर यदि एक घंटा क्लास भी लेता है तो आपको लगभग लगभग चार महीने लगेंगे इस सिलेबस को खत्म करने में। कितना, इस दोनों पेपर को खत्म करने में फर्स्ट सेमेस्टर में चार महीने लगता है यदि डेली क्लास लगे तब। आपको बताऊं कि यूनिवर्सिटी जो होती है, यूनिवर्सिटी एक सौ चालीस दिन से ज्यादा कभी क्लास नहीं लेती है साल भर में, ठीक। क्या साल भर में एक सौ चालीस, एक सौ अस्सी क्लास लगता है, ये बात कर रहा है छह महीने का। छह महीने में आपको चार महीने पढ़ना पड़ेगा। यदि डेली क्लास चला तो चार महीने का सिलेबस है। इन लोग को पता नहीं हो रहा था ये लोग क्या करना चाह रहे हैं, हमको कुछ समझ में नहीं आया। रीजन ये है कि ये सब बता तो दिए भाई कि साठ घंटा इसमें पढ़ाओ, साठ घंटा इसमें पढ़ाओ पढ़ाओ, मतलब टीचिंग देख रहे हो यहाँ पे ना, टीचिंग आवर्स साठ घंटा इसमें, साठ घंटा इसमें। इसको बताओ ना थोड़ा सा कि यदि बताओ कि हमारे पास एक सौ बीस घंटे होते हैं, कितने एक सौ बीस घंटे होते हैं, हर दिन यदि एक क्लास लगेगा एक सौ बीस क्लास लगना चाहिए, हर दिन लगे तो चार महीना होता है, छह महीना तुम दे रहे हो, एक महीना तुम पेपर कराओगे, प्रैक्टिकल कब कराओगे और बाकी एग्जाम कब कराओगे, बाकी चीजें कब होंगी, रोज पढ़ाई होगी, छुट्टी नहीं होगा। वैसे देख ही रहे हो क्या प्रॉब्लम होती है। तो मतलब एक चीज बताऊं, एजुकेशन सिस्टम का नया पॉलिसी हमारे लिए तो बेहतर है, आपके लिए बेहतर है, आपके स्किल डेवलप होगा, लेकिन इसको थोड़ा सा ध्यान से बनाना चाहिए था कि सिलेबस तुमने काफी बड़ा बनाया है, मैटर भर भर के दे दिया है, लेकिन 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 टीचिंग को आपको टाइमिंग और कम करना चाहिए था या फिर या फिर सिलेबस को कम करना चाहिए था, टाइमिंग और बढ़ाओ, छह मतलब छह महीने का तो छह महीने रहेगा, सेमेस्टर का मतलब ही वही होता है। भाई साहब जब सिलेबस वहीं दे रहे हो तो तीन साल में कहां से पूरा होगा, और एक्स्ट्रा डाल दिए ऊपर से, वैसे ही लेंदी सिलेबस का पूरा होता नहीं था, ठीक। अब देखो वैसे देखो आगे वही बात करेंगे, सेकेंड सेमेस्टर हमारे पास आ जाएगा, ठीक। यहाँ पे बायोकेमिस्ट्री देखना है, फिजियोलॉजी देखना है। भैया पूरा ह्यूमन फिजियोलॉजी पांच महीना में कंप्लीट होता है, लेकिन ये तीन महीना दे रहे हैं हमको पढ़ने के लिए, वो ऊपर से बायोकेमिस्ट्री दिए हैं। बायोकेमिस्ट्री और फिजियोलॉजी को देखें तो फोर क्रेडिट साठ घंटा इसमें मिलता है। और बात करेंगे यहाँ पे लैब देखना होगा, फिजियोलॉजिकल लैब और बायोकेमिकल लैब देखना होगा, हेमेटोलॉजी लैब के बेसिस पे, मतलब आपको जो पढ़ाया जाएगा उसका लैब भी कराया जाएगा, ये मुमकिन है?
इसका परीक्षा होगा। पहले क्या था, लैब होता था, एग्जामिनर पेपर दे के जाता था, लेकिन यहाँ पे भी परीक्षाएं होंगी जैसे होती थी, ठीक। तो भैया साठ साठ घंटा है, ये तो बकलोली की है, हमको समझ में नहीं आ रहा है। आगे देखो, आगे देखो सेकेंड ईयर की बात करें, सेकेंड ईयर में भी हमारा थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर आता है। इसमें पेपर कोड की बात करें तो मॉलिक्यूलर बायोलॉजी आ जाता है, इंस्ट्रूमेंट्स की बात करेंगे और बायोटेक्निक की बात करेंगे। ये सेल बायोलॉजी का हिस्सा है, लेकिन काट के अलग कर दिया गया है। फोर क्रेडिट यहाँ पे आता है, साठ घंटा यहाँ भी पढ़ाएंगे गुरुजी, ठीक। और उसके बाद हमारे यहाँ पे जो इंस्ट्रूमेंट्स यूज होते हैं उनके बारे में कौन-कौन होते हैं, उनकी टेक्निक क्या होती है, वो कैसे बनते हैं, मैन्युफैक्चरिंग क्या होती है, कैसे यूज करना होता है, सबके बारे में यहाँ पे लोग बताएंगे। मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में अलग-अलग डिफरेंट टाइम 500 से ज्यादा परीक्षण है। मैं बताऊं, मॉलिक्यूलर बायोलॉजी में यदि लैब की बात करोगे तो 500 से ज्यादा टेस्ट हैं और उस 500 से ज्यादा टेस्ट को कराने में आपको 500 दिन लगेंगे भाई साहब, तो 60 घंटे में कैसे होगा, ठीक। यानी कमियां तो बहुत है, कोई दिक्कत नहीं है, कमियों को छोड़ते हैं, अच्छाइयों को देखते हैं। अच्छाई भी बहुत है क्योंकि अच्छाई तो इसमें बहुत ही भरा हुआ है। वही बात करेंगे यहाँ पे सेमेस्टर फोर की, तो चौथे सेमेस्टर हमको देखना होगा जीन टेक्नोलॉजी, इम्यूनोलॉजी और यहाँ पे हमारे पास स्पेशल जो हमारे पास क्या होता है कंप्यूटेशनल बायोलॉजी होती है, हमको उसको देखने होंगे। साठ घंटे यहाँ पे टीचिंग क्वालिटी दिए हैं। और जेनेटिक इंजीनियरिंग और काउंसलिंग लैब की बात करेंगे तो ये देखो काउंसलिंग लैब वाला क्रेडिट जो कम है, ठीक, ये है। अभी कितने नंबर का पेपर होगा इसके बारे में अभी कोई डिस्कशन नहीं हुआ है। हमको जहां तक लगता है कि जो पेपर होने वाले हैं ये सौ सौ नंबर के होंगे। कितने होंगे? सौ नंबर के पेपर होंगे आपके। कितने? छह सेमेस्टर हैं, बारह सौ नंबर के बनेंगे, ठीक। अब यहां पे हमारे पास और थोड़ा सा आगे बढ़ा जाए, ठीक, थोड़ा सा और आगे बढ़ता है तो थोड़ा सा हमको क्या मिलता है, देखो बहुत ज्यादा ये सब इधर उधर कर दिए भाई साहब। पेपर की पढ़ाई कैसे होगी बच्चों को कुछ समझ में नहीं आ रहा है, वैसे मार्केट में बुक नहीं होता था। अब बात करें यहाँ पे हमारे पास ये काउंसलिंग लैब कर लेंगे। अब आ जाते हैं हम थर्ड डिग्री पे, यानी हमारे पास डिग्री बैचलर साइंस की बात करें, यहाँ पे पांचवा जो सेमेस्टर होगा हमको पांचवें सेमेस्टर में तीन पेपर देने पड़ेंगे। कितने? पांचवें सेमेस्टर में तीन पेपर देने हैं। पहला पेपर किसका होगा? नॉन कॉर्डेटा का होगा, उसमें हमको यही नहीं पढ़ा जाता था, इसमें इतना ज्यादा दे दिया था, लेकिन अब हमको पैरासिटोलॉजी भी अलग से पढ़ना है और इकोनॉमिक Zoology भी पार्ट करना है। इसको फोर क्रेडिट साठ घंटा यहाँ पे देखो, अभी देखो इन, इनकी देखो वाहियात कंडीशन देखना। उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे हमको देखना है डाइवर्सिटी ऑफ कॉर्डेटा देखना है, कॉर्डेटा इतना बड़ा था, और उसके साथ एनाटॉमी भी देखना है, क्या ह्यूमन एनाटॉमी देखना है साठ घंटे इसके लिए। अब देखो अगला है क्या, लैब देखना है, वर्चुअल डिस्कशन करनी है वर्चुअल डिस्कशन कैसे करेंगे, वो भी एनाटॉमी पे, मतलब एनाटॉमी को देखना है वर्चुअल डिस्कशन। अब बताओ डिजिटल इंडिया की बात करते हो और सही तरीके से नेटवर्क चलता ही नहीं है, क्या नेटवर्क सही तरीके से चलता ही नहीं है, डिजिटल इंडिया के लोग बात कर देंगे। तो यहाँ पे वर्चुअल डिस्कशन होगा, समझ लो। तो पहले से मोबाइल वोबाइल तुम लोग सही से कर लिया करो। आगे इकोनॉमिक Zoology देखना होगा और पैरासिटोलॉजी की पेपर होगी लैब कंडीशंस में, ठीक। इसके लिए क्रेडिट टू मार्क किया गया है और साठ घंटे टीचिंग इसमें भी कराया जाएगा, ठीक। आगे बात करते हैं तो ये तीनों पेपर को मिला के हमारा पांचवा सेमेस्टर कंप्लीट होगा और इसमें आपको 180 घंटे पढ़ाए जाएंगे। कितने? 180 घंटे। थोड़ा सा देखना इनको, 180 घंटे पढ़ाए जाएंगे। और आपको बताऊं कि आप बताओ कि स्पेशली एक घंटी जो होता है, क्या एक घंटी जो होता है वो 40 मिनट का होता है। कितना? 40 मिनट का होता है। अब 40 मिनट का है, यहां पे आपको 180 घंटे दिया गया है। कितने? 180 घंटे कराया जा रहा है। बताओ भैया 180 दिन भी है, इसमें छुट्टी भी है। छह महीने में 180 दिन होते हैं। कितने? छह महीने में यदि देखा जाए नॉर्मली तो 180 दिन होते हैं, 180 से एक सौ मतलब एक सौ चौरासी दिन होते हैं, वैसे एक सौ चौरासी, एक सौ तिरासी दिन होते हैं। अब एक सौ तिरासी दिन में 180 दिन का क्लास चलेगा, तब जाके पूरा सिलेबस कंप्लीट करा पाएंगे लोग, ठीक। ये गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग है, मेरे अकॉर्डिंग नहीं। आगे बात करें, देखो आगे देखो डियर, जो हो रहा है सो हो रहा है, हम लोग को क्या करना, हमको लोग को पढ़ना है और पढ़ाना है, ठीक। अब यहां पे आगे बात करें तो अगले फॉर्म में क्या मिल रहा है हमको, पेपर यहाँ पे हमारा सिक्स सेमेस्टर आ जाता है, ठीक, जिसमें हम लोग इवोल्यूशन को पढ़ेंगे और डेवलपमेंटल बायोलॉजी पढ़ेंगे। क्रेडिट फोर जाता है, यहाँ पे साठ घंटे की टीचिंग होगी, ठीक। आगे देखो यहाँ पे हमारे पास क्या मिल जाएगा, अगला इकोलॉजी पढ़ना, इथोलॉजी पढ़ना, एनवायरमेंटल साइंसेस पढ़ने और वर्ल्ड लाइफ। काफी बड़ा सिलेबस है, लेकिन इनके लिए केवल साठ घंटा दिया गया है। अभी मैं बुक इस पे बना रहा था और उस बुक में मैंने देखा कि ये जो टॉपिक अंदर दिए हैं वो काफी ज्यादा है। यहाँ पे ऊपर से देखने में इतना ज्यादा लग रहा है, अंदर तो और ज्यादा है भैया। अगला हमारा जो चौथा तीसरा पेपर होगा वो लैब होगा, एनवायरमेंटल साइंस का लैब, ठीक। उसके बाद यहाँ पे जो हमारे पास बिहेवियर इकोलॉजी होता है उसकी बात करेंगे, डेवलपमेंटल बायोलॉजी का लैब करेंगे, वर्ल्ड लाइफ का लैब करेंगे, ठीक, मतलब वाइल्ड लाइफ का लैब करेंगे, इथोलॉजी का हम लोग लैब करेंगे। इसके लिए दो क्रेडिट मार्क्स किया जाएगा साठ घंटे। मतलब देखो कि जो यहाँ पे लोगों ने बताया है, क्या लोगों ने जो क्वालिटी कहीं ना कहीं आपको दे रहे हैं वो हम सही है। सिलेबस को आप लोगों ने सही तरीके से अरेंज किया है, हमसे अच्छे लोग जानने वाले होंगे, लेकिन भाई साहब इनका थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए कि छुट्टियां इतनी ज़्यादा होती है और सिलेबस कैसे कंप्लीट होगा कुछ समझ में नहीं आ रहा है, ठीक। लेकिन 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 कोई प्रॉब्लम तो है नहीं, हम लोग आगे बात करें। यहाँ पे सब्जेक्ट की परस्पेक्टिव की बात करते हैं तो स्पेशली जो स्टडी होगा बायोलॉजी और बायोलॉजिकल टूल्स की, लाइफ साइंस की, वो क्लास ट्वेल्थ के बेसिस। मतलब भैया साहब ये भैया हमको क्या करना चाह रहे हैं, क्लास ट्वेल्थ के बेसिस पे पूरा अकॉर्डिंग होगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। अभी मैं सिलेबस डील कर रहा था, सिलेबस में काफ़ी कह सकते हो कि इसमें इधर उधर की बातें ढेर सारी भर भर के दिए गई है सिलेबस में। तो आ जाओ, ये देखो आपके लिए कुछ सिलेबस दिया गया है कोर्सेज के बारे में, कैसे पढ़ोगे, हमारे पास सर्टिफिकेट कोर्सेज क्या होंगे और हमारे पास हमारी डिप्लोमा कोर्सेज कैसे होते हैं, ठीक। और उसके बाद हमारा जो डिग्री बैचलर डिग्री है वो पेपर क्या कहती है, सबके बारे में आपको बताया जाएगा। अब यहाँ पे स्किल मास्टर, पीएचडी, आगे Zoology और आगे जो भी सब्जेक्ट हैं वो आगे हायर स्टडीज के लिए आपको काम करेंगी। ये सही है भैया, काम करेंगी। मैं इसका लिंक पूरा डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर लेना, ठीक। आगे देखो ये बात करें, यहाँ बात करते हैं सर्टिफिकेट कोर्सेज की, यानी हमारे पास क्या है, फर्स्ट ईयर है Zoology फर्स्ट ईयर मतलब Zoology है, फर्स्ट सेमेस्टर है, साइटोलॉजी यहाँ पे है और यहाँ पे जेनेटिक्स है और इन्फेक्शन डिजीज की बात कर रहा है। यहाँ पे क्रेडिट फोर मार्क्स किया गया है, देखो ये 25 और 75 मैंने बताया ना 100 का होगा, पच्चीस और 75 का मार्क्स है। देखो 25 और 75 कैसे मिलता है इसको देखा जाएगा थोड़ा सा, ठीक। आगे देखो पर हावर्स वीक की बात कर रहा है, मतलब स्पेशली लेक्चर कितने होंगे, चार लेक्चर होंगे पर हावर्स, मतलब पर हावर्स मतलब चार हावर्स एक वीक में। देखो कभी समाप्त हो पाएगा तो हमको तो नहीं लगता, जोड़ घटा लेना अपना तुम लोग, ठीक। अब देखो यहाँ पे बातें करें पहले तो सिंपल सिंपल बातें कर लेते हैं, फिर आगे चलते हैं, थोड़ा सा मार्क भी करेंगे हम लोग ताकि आपको थोड़ा समझ में आ जाए, और बाकी जो वीडियो होगा वो सेकेंड पार्ट में मिल जाएगा, ठीक। एक चीज देखना, यहां बोल रहा है क्या, जो हमारा पहला यूनिट है वो कहता है structures functions of cell organelles, first की बात कर रहा है, वो भी केवल एनिमल सेल्स की, किसमें, केवल एनिमल सेल्स की। अब बात करें भाई एनिमल सेल्स की, प्लाज्मा मेम्ब्रेन पढ़ना है ठीक है, केमिकल स्ट्रक्चर पढ़ना है उसका ठीक है, लिपिड एंड प्रोटीन पढ़ना है ठीक है, ये तो पढ़ लेंगे। इंडो मेम्ब्रेन सिस्टम की बात करना है भैया, प्रोटीन टैगिंग की बात करना है, ये तो मिलेगा नहीं। ये मैं कल अभी बुक लिख रहा था जब, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा देखा तो मेरे पिछले जितने भी राइटर की बुक थी वो उसमें विदेशी राइटर भी है, टैगिंग को सही तरीके समझोगे तो 20 से 22 पेज आती है। अब बताओ मैं क्या करूं, टैगिंग का डिफिनेशन दे दो बुक में कि पूरा डिटेल करूं, ये इनसे कौन पूछेगा, आगे ये एक्सप्लेन करेंगे नहीं, ये बस बताएंगे कि हमको टैगिंग पढ़ना है। और यहाँ पे टैगिंग के बाद हमारा जो स्पेशल शूटिंग होती है और ट्रांसपोर्टिंग की ट्रांसपोर्टिंग, और उसके बाद इंडोसाइटोसिस की बात करेंगे, एक्सोसाइटोसिस की जो क्लासेस हैं वो तीन तीन चार चार दिन की क्लासेस होंगी। और यहाँ पे डिफिनीशन नहीं पढ़ना है, यहाँ पे डिटेल पढ़ने हैं, क्या पढ़ना है, डिटेल पढ़ने हैं। तो स्पेशली फर्स्ट यूनिट हमारा यहाँ से निकलता है, ठीक। अब बात करेंगे सेकेंड यूनिट, तो सेकेंड यूनिट में देख रहे हो यहाँ पे सेल एंड फंक्शंस की बात करेंगे, यहाँ पे हमको साइटोस्केलेटन की बात करने, माइक्रोट्यूबुल्स होते हैं हमारे पास, माइक्रोफिलामेंट्स होते हैं, इंटरमीडिएट फिलामेंट्स होते हैं, इनके बारे में डिटेल स्टडी करनी है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया स्ट्रक्चर्स की oxidative condition, phosphorylation and electron transporting system को इंक्रीज कर, मतलब सही तरीके से देखना पड़ेगा।
उसके बाद पराक्सिसोम की बात करनी है, राइबोसोम स्ट्रक्चर और फ़ंक्शन की बात करेंगे, वो भी डिटेल करना है। न्यूक्लियस, न्यूक्लियस का मैं पूरा लिख रहा था तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है, मतलब डिफरेंस का मतलब कि इसमें हमको कम से कम बताएँ कि आपको 20 से 25 पेज, मैं यहाँ तक लिखा हूँ, मेरे पास 80 पेज हो गया है, अभी फिगर डालना है, मतलब ये पूरा फर्स्ट सेमेस्टर 200 पेज 300 पेज की बुक आएगी, ठीक, समझना ध्यान से। सेल डिवीजन मतलब cell cycle, cell division and cell यहाँ पे और सिग्नलिंग की बात करनी है, ठीक, तो सबको देखेंगे कि सिग्नल ट्रांस ट्रांजैक्शन क्या होता है, इंटरमीडिएट कंडीशंस कैसे रिलीज करते हैं उनको सही तरीके से देखा जाएगा। Cells specially cell cell interactions क्या होते हैं, सेल एडिशन क्या होते हैं मॉलिक्यूल्स में, सेल जंक्शंस क्या होते हैं, सबको डील करेंगे। ये हमारा सेल वाला प्रोसेस है, मतलब स्पेशली यहाँ पे चार जो यूनिट होगा वो सेल वाला होगा, ठीक। और यहाँ पे जो हमारे मेंडलिज्म और, और सेक्स डिटर्मिनेशन आता है ये हमारा जेनेटिक्स का है, ठीक। और मेंडलिज्म में देखेंगे जीन और स्पेशली यहाँ पे अलग अलग मल्टीपल एलील्स, जीन इंटरेक्शंस आ जाएगा, हेरिडिटी आ जाता है, ठीक, लिंकेज आ जाएगा, इसको हम लोग डील करेंगे। ह्यूमन क्रोमोसोम्स के बारे में बात करना है, पैटर्न ऑफ इनहेरिटेंस की बात करनी है, क्या क्या पैटर्न्स होते हैं, एंड इन्फेक्शंस जो डिजीज होते हैं उनको डील करेंगे हम लोग स्पेशली यूनिट नंबर एट में। मतलब चार यूनिट होगा, जो दो यूनिट होंगे, सॉरी आठ यूनिट होंगे, आठ यूनिट में चार यूनिट हमारे सेल के होंगे और चार यूनिट जो होंगे वो हमारे स्पेशली किसके होंगे, जेनेटिक्स के होंगे। ये हमारा फर्स्ट पेपर था। इसके लिए जो देखो बुक जो रिक्वायर्ड किया गया है, सारे सारे विदेशी राइटर हैं, सब इंडिया के कोई भी इसमें नहीं है, सब विदेश के लोग हैं। तो सभी विदेश के लोग हैं, एक एक बुक, एक एक लोग का जो बुक आता है वो चार हज़ार, पाँच हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार के एक एक बुक आती है। भैया हम इंडिया के लोग हैं, हम इसको नहीं खरीद सकते। आगे हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम की बात कर रहा है तो ये बुक पब्लिश होगा यूनिवर्सिटी और कॉलेज के बेसिस पे। मतलब भैया ये साफ साफ बता नहीं रहे हैं कि हम लोग स्पेशली कॉलेज कौन सा बुक रिलीज करता है, और ये ये तो दे दिए हैं, ठीक। आगे कोर्स स्टूडेंट स्पेशली क्या है, यहाँ पे हमारे पास जो मार्क्स होगा, ठीक, यहाँ पे हमारे पास हाउसेस मार्क्स मतलब टेस्ट होंगे दस मार्क्स के, ठीक, क्या दस मार्क्स से टेस्ट होंगे, और हमको क्या क्लास के परफॉर्मेंस के बेसिस पे पाँच नंबर दिया जाएगा। और यहाँ पे हमारे पास जो अलग अलग सेमिनार होंगे, सेमिनार के बेसिस पे स्पेशली यहाँ पे हमको क्या मिलेगा, और दस नंबर मिलेंगे। मतलब हाउस टेस्ट में हमको दस नंबर लाना पड़ेगा, दस नंबर मिलेगा, और हमको दस नंबर कहाँ पे सेमिनार में, और दस नंबर हमको कहाँ पे क्लास के परफॉर्मेंस पार्टिसिपेशन में दिया जाएगा। तो पच्चीस नंबर यहाँ से हो जाएगा, ठीक, ये गुरुजी वाला खेला हो जाएगा, और पचहत्तर नंबर हमको इस पूरे पेपर से लाना पड़ेगा, ठीक। आगे देखो दूसरा, ये दूसरे ईयर का मतलब फर्स्ट सेमेस्टर का स्पेशली क्या है, ये फर्स्ट ईयर है, फर्स्ट सेमेस्टर है, लेकिन सेकंड पेपर है। क्या है, सेकंड पेपर है। सेकंड पेपर में कंपलसरी कोर होता है, यहाँ पे पच्चीस और पचहत्तर होगा। क्या होगा, पच्चीस और पचहत्तर होगा। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कह रहा है कि एलपी लेक्चर क्लासेस नहीं होंगे, यहाँ पे टेस्ट भी नहीं होगा, ठीक, मतलब ट्यूटोरियल्स यहाँ पे देखो ना, लेक्चर क्लासेस नहीं होंगे, ट्यूटोरियल्स भी नहीं होगा, केवल प्रैक्टिकल होगा चार घंटे। मतलब एक, एक महीना में, मतलब सॉरी, एक महीना में आपको सोलह घंटे प्रैक्टिकल कराया जाएगा। ऐसा होगा कि नहीं होगा वो तो आप जानते हैं अपने कॉलेज की दशा, ठीक। तो हमको क्या क्या कराया जाएगा, माइक्रोस्कोप के बारे में पढ़ाया जाएगा, मैं ये आप पीडीएफ दे दूंगा, आप देख लीजिएगा इसको, ठीक। और आगे देखो यहाँ पे भी वही काम है, यहाँ पे क्या दिखाया जाएगा, दस मार्क्स हमको हाउस मार्क्स के बेसिस पे मिलेंगे, दस मार्क्स सेमिनार के बेसिस पे, और दस मार्क्स हमको किसके, यहाँ पे परफॉर्मेंस के पार्टिसिपेशन पे। यानी बताऊं स्टूडेंट्स तो आप एक चीज देखना ध्यान से, हमको क्या मिला, हमको ये मिला है यहाँ पे पॉइंट्स स्पेशली देखने के लिए कि मैं भी आप ही के साथ देख रहा हूं, मैं कल बस इसको ओवरव्यू देखा था, ठीक। और यहाँ पे क्या है कि हमको पच्चीस पच्चीस मार्क्स, मतलब पच्चीस मार्क्स और पचहत्तर मार्क्स का पहला पेपर यानी पेपर नंबर टू जो हंड्रेड कवर करेगा, और पेपर नंबर जो थर्ड होगा वो क्या करेगा, वो हमारा पच्चीस और मतलब सॉरी सेकेंड होगा वो पच्चीस और पचहत्तर दिखाएगा, मतलब सौ दिखाएगा। मतलब एक साल ना, एक साल जो हमारा पेपर फर्स्ट और सेकेंड है, मतलब पर सेमेस्टर दो सौ का एग्जाम होगा। क्या होगा, पर सेमेस्टर दो सौ का एग्जाम होगा। और दो सौ में स्पेशली ये जो पचास नंबर होंगे वो प्रैक्टिकल होंगे, डेढ़ सौ नंबर जो होंगे वो पेपर होंगे। जैसे अभी भी होते थे कि तीन पेपर हमारा पचास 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 का होता था और एक नंबर पच्चीस पचास नंबर का क्या होता था, प्रैक्टिकल होता था। वही चीज़ यहाँ भी है, स्कूल से आपको ये नंबर स्कूल से दिए जाएंगे और ये नंबर आपको थ्योरी में लाने पड़ेंगे, मतलब लिख के लाने पड़ेंगे, ठीक। तो फर्स्ट ईयर के हमने बात कर लिया, ठीक, क्या बात किया हमने, फर्स्ट ईयर की बात कर लिया। अभी मैं और आपको दिखाऊं कि सेकेंड सेमेस्टर क्या है, सेकेंड सेमेस्टर के बारे में बाद में बताऊंगा, ठीक। वैसे तीस, तीस मिनट हो चुका है तो आपको कुछ बेसिस तो पता चलेगा कि क्या है क्या नहीं है। मैं सारा डिटेल करूंगा अभी अपने पीपीटी के रूप में, केवल ये आपको दिखाना था। अभी देखने, देखते, देखे जाओगे तो पूरा वैसे ही डिटेल मिल जाएगा, क्या क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, सब में वही कंडीशंस हैं, क्या है, सब में वही कंडीशन लोग बता रहे हैं, ठीक। तो सबको छोड़ देते हैं, आपको मैं दे दे रहा हूं बाकी चीज एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। मैं ये चाहता था कि आपको पता हो जाए। बॉटनी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ताकि आप भी बॉटनी के बारे में सही तरीके से जान जाए। तो मिलते हैं बॉटनी वाले क्लास में लेके नए वीडियो को, तब तक के लिए जय हिंद।